What comes to your mind when I say blueberry? Can I guess? Cheesecake जी हां, blueberry बोलते ही दिमाग में आ जाता है cheesecake तो चलिए, cheesecake बनाते हैं लेकिन बेक नहीं करेंगे स्टीम करेंगे उसको और साथ में उसमें डालेंगे गुलाब जामर सबसे पहले डालेंगे Philadelphia Cheese देखिए, जादातर Cheesecake जो है, वो Philadelphia से बनते हैं लेकिन Quark नाम की एक Cheese होती है, हलकी सी घटी होती है अगर आप थोड़ा सा Quark और थोड़ा Philadelphia यूज करेंगे और चीजकेक और अच्छा बनेगा लेकिन हिंदुस्तान में Philadelphia चीज आपको सब जगा मिली जाएंगे अगर आपके पास Philadelphia नहीं है और आप अंडे नहीं खाते हैं तो आप स्टीम डिया बेक चीजकेक मत बनाईगे अगर आप घर पे पनीर बना रहे हैं तो जो पनीर छेने जैसा हो उसको निकाल दीजिए अच्छे से उसको फेंटी है जैसे सौंदेश के लिए हम छेना फेटते हैं और उसको इस्तमाल करके उसके साथ चीज से बनाई है बहुत अच्छा बनता है छेना चीजकेक लेकिन सेट करना पड़ेगा क्योंकि बेक करने के लिए बाइंडिंग बगएर अंडे के आना बहुत अच्छे को अच्छे से फेंट लिया शुगर एक योग अच्छे से इसको निकाल लेते हैं थ्री होल एक्स कोशिश करिए एक-एक करके डालें अंडे क्योंकि फिलिदेल्फिया जो है बहुत जादा पड़र होता है उसमें घी होता है और घी और अंडे का मेल नहीं है इसे धीरे धीरे अंडे डालने की कोशिश करें डोंट बीपेशन लाइक अठाइस ग्राम कॉन स्टार्च अच्छे से मिक्स करेंगे और डालेंगे 70 ग्राम्स क्रीम सारहे 500 ग्राम चीज भी है 900 ग्राम का चीजकेक निकलता है कोई भी डाजेस्टिव बिस्किट आप यूज कर सकते हैं इसमें अपना जादा टेस्ट लाओ अब इसमें डालते हैं थोड़ा बटर और साथ में अच्छे से मल लेते हैं पतर ने इस बिस्किट क्रम को शॉट कर दिया क्यूंकि अब ये बिस्किट शॉट हो गया तो ये खिरिश्की रहने इसके चांस बढ़ जादें बाइंडिंग के लिए अम दालेंगे एक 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 योग अब ये बिस्किट क्रम लेके वेरी थिन शीट पहले जो हमने मिक्स्चर बनाया है इसमें थोड़ा सा लिमन जूस डालेंगे क्योंकि नैचिरली सावर नहीं होती फिलिदेल्फिया अब इसमें डालते हैं अपना चीज केक का मिक्स्चर इसमें डालते हैं गुलाब जामून तो अब इसको हमने दे दिया हिंदुस्तानी टच अपने गुलाब जामून डालते हैं एक चीज और है आप चाहें तो इसको आपने क्रीम चीज का मिक्स्चर बनाया है इसको रेस्ट करें कम से कम आधा पॉना गंचा रेस्ट करें उसको रेस्ट करेंगे तो जो अननेसेसरी एर उसके अंदर निकलेगी एक देंसिटी मिलेगी बहुत जादा अननेसेसरी ली फलफी या बड़े चोटे एर बबल्स के साथ नहीं बनेगा चीज के तो अब हम इसको धीमी आज़ पे धीरे-धीरे स्टीम करेंगे फ़र एक्जाक्ट 90 मिनट्स अगर आपके पास ऑवन-बेस्ट स्टीमर है जो की प्रेशर में स्टीम करता है तो फच्पन से साथ मिनट्स इसको स्टीम करें नहीं तो घर वाले स्टीमर पे ऐसे ढोकला स्टीम कर वो आएगा और उसके लिए इसको फिरिज में डालना मौशोगी here we go चीजकेक तयास fruits का और spices का combination बहुत अच्छा है और यहां यह plate देखके मैं दो चीज जरूर करूँगा एक तो इसमें तोड़ा cardamom powder sprinkle करूँगा क्योंकि इलाइची जो है वो गुलाब जामून के साथ भी जाएगी फिलेदेल्फिया की richness के साथ भी जाएगी और साथ भी blueberries के साथ भी जाएगी और दूसरा हलका सा crushed black pepper जियां मीठे के साथ काली मिर्च आपको खाने को बोल रहा हूँ ट्राइज जरूर कीजेगा और साथ ये थोड़ा सा स्क्रोल करिये और देखिए वापस रेस्पी आफ दे ब्लूबरी गुलाब जामून शीश्की कर देखिए ब्लूक के लिए देखिए आपको जिएगाँ नहिए रहा हूँ